हेलो एवरीवन, आज का टॉपिक है हमारा corticospinal tract. Corticospinal tract एक Motor Tract है। Motor Tract मतलब जो कि ब्रेन से स्पाइनल कॉर्ड तक बहुत सारे बंडल्स ऑफ फाइबर्स होते हैं। ऑलमोस्ट एक मिलियन से भी ज़्यादा फाइबर्स होते हैं जो कि थिक फॉर्म में ब्रेन से लेके स्पाइनल कॉर्ड तक आते हैं और उनको बोलते हैं हम Motor Tract। और क्योंकि ये ऊपर से नीचे आ रहे हैं इसलिए इनको कहते हैं DESCENDING tract, ठीक है। तो इसलिए इनको हम DESCENDING tract भी कहते हैं क्योंकि ये ऊपर से सेंसेशन नीचे लेके आ रहे हैं। और इनको पिरामिडल ट्रैक्ट भी कहते हैं क्योंकि मेडुला में एक एरिया होता है पिरामिड, जहाँ पर 80% फाइबर्स इसके क्रॉस कर जाते हैं। मतलब जैसे फाइबर्स इधर से जो आ रहे हैं वो दूसरी साइड क्रॉस कर जाएँगे, जो फाइबर्स इधर से आ रहे हैं वो मेडुला पे 80% फाइबर्स दूसरी साइड पे क्रॉस कर जाते हैं। और जहाँ वो क्रॉस करते हैं वो एक उठा हुआ सा एरिया बना देते हैं जिसको हम बोलते हैं पिरामिडल, पिरामिड। इसलिए इनको हम पिरामिडल ट्रैक्ट भी कहते हैं, ठीक है। तो मेडुला में 80% फाइबर्स क्रॉस कर जाते हैं दूसरी साइड में corticospinal tract के, इसलिए इनको हम पिरामिडल ट्रैक्ट भी कह रहे हैं, ठीक है। ओके, दूसरी बात, इसके फॉर्मेशन में, इसके फॉर्मेशन में आपको क्या-क्या चीज़ें होती हैं। देखो, है तो ये Motor Tract, तो इसके फॉर्मेशन में Motor Tract का ही मेन रोल होना चाहिए, लेकिन इसमें खास बात है कि जो सोमैटोसेंसरी कॉर्टेक्स है वो भी इसमें रोल प्ले करता है, ठीक है। तो इसमें मोटर का भी रोल होता है और सोमैटोसेंसरी का भी रोल होता है। जो फाइबर्स हैं आपके प्राइमरी मोटर एरिया से आते हैं, ओके, प्राइमरी मोटर एरिया से, और पहले आप बात कर लें मोटर एरिया। मोटर एरिया से जो फाइबर्स हैं वो ऑलमोस्ट 60% मोटर एरिया से आते हैं और सोमैटोसेंसरी एरिया से इसके 40% फाइबर्स सोमैटोसेंसरी एरिया से आते हैं। अभी मैं आपको बताऊंगी एरियाज कहाँ है, मोटर एरिया कहाँ है और सोमैटोसेंसरी एरिया कहाँ है। हालांकि हमने जो नर्वस सिस्टम की इंट्रोडक्शन की वीडियो थी वहाँ पे भी हमने डिस्कस किया था, पर मैं यहाँ फिर से आपको बताऊंगी। और इसको हम दो में, यहाँ पर इसके जो फाइबर्स हैं, एक तो आपका है primary motor area, primary motor area से 30% फाइबर्स आते हैं, और प्री मोटर एरिया और साथ में supplementary motor area, pre motor area and supplementary motor area, इनसे मिला के 30% फाइबर्स इनसे आते हैं। तो इसका जो ओरिजिन हम बात करें, ये ओरिजिन हुआ पिरामिडल ट्रैक्ट का, मतलब पिरामिडल ट्रैक्ट के फाइबर्स कहाँ से शुरू होते हैं। तो क्योंकि ये Motor Tract है, DESCENDING tract है, इसलिए इसके ब्रेन से शुरू होंगे। तो ब्रेन में 60% फाइबर्स मोटर एरिया से होते हैं और 40% सोमैटोसेंसरी एरिया से होते हैं। मोटर एरिया में प्राइमरी मोटर एरिया, अब प्राइमरी मोटर एरिया आप यहाँ देखिए, ये जो है सेंट्रल सल्कस है ब्रेन में। सेंट्रल सल्कस के आगे जो होता है वो होता है प्री सेंट्रल गायरस।
सल्कस मतलब कोई खांच टाइप की चीज़, जैसे इसको आप सल्कस बोल सकते हैं, और ये जो जो चीज़ें हैं, उठी हुई जो चीज़ है, इसको हम गायरस बोल सकते हैं, ठीक है। ये सल्कस बोल सकते हैं और ये जो उठी हुई चीज़ें हैं ये हम गायरस बोल सकते हैं। तो सल्कस सेंट्रल सल्कस है, सेंट्रल सल्कस से आगे होता है प्री सेंट्रल गायरस, जिसका नाम होता है एरिया नंबर फोर, और इसी को हम कहते हैं प्राइमरी मोटर एरिया। यही आपका प्राइमरी मोटर एरिया है, इसी एरिया को प्राइमरी मोटर एरिया। तो सिक्स थर्टी परसेंट फाइबर्स इस प्राइमरी मोटर एरिया से आते हैं और thirty percent fibres pre motor and supplementary motor area से आते हैं और सोमैटोसेंसरी एरिया से फोर्टी परसेंट फाइबर्स आते हैं। मैं आप डायग्राम आप इसका देखिए कि जैसे आप बात करें कि अब हम इसको ये ब्रेन का एक साइड बना लेते हैं, यहाँ पे आपका सेंट्रल सल्कस है, मैंने आपको फर्स्ट वीडियो में बताया था कि बीच में इसके सेंट्रल सल्कस होती है, तो आप इसको यहाँ ना लिख के आप इधर लिख लेते हैं क्योंकि हमें फाइबर्स बनाने पड़ेंगे। ये आपकी सेंट्रल सल्कस है, ओके। इस सेंट्रल सल्कस के आगे वाला जो एरिया होता है वो मोटर एरिया होता है और इसके पीछे जो होता है वो सेंसरी एरिया होता है, ठीक है। तो इसके आगे जो एरिया है वो है आपका primary motor area, primary motor area या जिसका नाम होता है area number four. Area number four एक ब्रॉडमैन, एक साइंटिस्ट थे ब्रॉडमैन, जिन्होंने डिफरेंट एरियाज को डिफरेंट नंबर्स दिए। तो प्राइमरी मोटर एरिया का जो नंबर है वो ए नंबर फोर है, ठीक है। अब इस प्राइमरी मोटर के आगे, प्राइमरी मोटर के भी आगे यहाँ पर दो तरह के एरियाज होते हैं। प्राइमरी मोटर एरिया के आगे होता है area number eight, area number eight, area number eight है और इसका नाम है आपका pre motor cortex, pre motor cortex या प्री मोटर एरिया, क्योंकि ये मोटर प्राइमरी मोटर के आगे है, आगे होता है प्री, तो pre motor area, area number eight is the pre motor area. इसके ऊपर जो है यहाँ पे आप देखेंगे ये जो ऊपर एरिया है थोड़ा सा, और थोड़ा ये मीडियल साइड मतलब जैसे ये लेटरल साइड का है, दो आपके ब्रेन के दो पार्ट हैं, एक इधर है एक इधर हेमिस्फीयर है, बीच में एक सल्कस होती है बीच में, ठीक है। तो यहाँ पर जो है ये वाला जो एरिया है इसको हम शो कर रहे हैं, ठीक है। इसी में यहाँ पर सेंट्रल सल्कस है, जो फ्रंटल लोब है, फ्रंटल लोब है, फ्रंटल लोब में सेंट्रल सल्कस है। सेंट्रल सल्कस के आगे वाला जो एरिया है वो मोटर एरिया है, पीछे जो एरिया है वो सेंसरी एरिया है। तो ये जो ऊपर की तरफ आप बात कर रहे हैं, यहाँ पर आप बात कर रहे हो, ये इसमें कुछ, ये तो लेटरल साइड है इसकी ब्रेन की, थोड़ा सा बीच में मीडियल साइड में भी होगा एरिया, मतलब थोड़ा सा ये मीडियल साइड की तरफ भी फैला हुआ होगा। तो ये जो एरिया है इसको आप कहते हैं सप्लीमेंट्री मोटर एरिया।
ठीक है, तो ये तीनों एरिया इस ट्रैक्ट के न्यूरॉन्स इन तीनों एरियाज से निकलते हैं। बाकी इसके पीछे की तरफ एरिया जो गायरस है जिसका नाम है post central gyrus, post central gyrus, जिसको हम बोलते हैं somatosensory area, somatosensory area या सोमैटोसेंसरी कॉर्टेक्स। फाइन। देखो असेंडिंग ट्रैक्ट या सेंसरी जो एरियाज होते हैं, सेंसरी जो आप ट्रैक्ट पढ़ते हैं तो सेंसरी जितने एरियाज हैं, जितने सेंसरी ट्रैक्ट्स हैं, वो सारे के सारे फाइनली कहाँ आएंगे, सोमैटोसेंसरी एरिया में। जैसे पेन की सेंसेशन है, टच की सेंसेशन है, प्रेशर की सेंसेशन है, यहाँ से पेरिफेरल से सेंसरी नर्व लेके आती हैं स्पाइनल कॉर्ड तक, स्पाइनल कॉर्ड में डोर्सल कॉलम में लेकर आएंगी, ठीक है। फिर वहाँ से ट्रैक्ट जाते हैं असेंडिंग ट्रैक्ट, और वो फाइनल कहाँ लेके जाएंगे, बहुत सारे बीच में एरियाज हैं, मेडुला, थैलेमस, सबसे फाइनल जो जाते हैं वो पोस्ट सेंट्रल गायरस या सोमैटोसेंसरी एरिया में सारे फाइबर्स नीचे से आके यहीं पर एंड करते हैं सोमैटोसेंसरी एरिया में, ठीक है। और जो DESCENDING tract है, जैसे पिरामिडल ट्रैक्ट है, वो इन मोटर एरिया से निकल के स्पाइनल कॉर्ड तक जाएगा ट्रैक्ट, वो वहाँ जाएगा आपका वेंट्रल हॉर्न में, और वेंट्रल हॉर्न से स्पाइनल मोटर न्यूरॉन जाएंगे मसल्स तक और वो उसको फाइनल मसल्स को कॉन्ट्रैक्ट कराएंगे। ये आप इंट्रोडक्शन की वीडियो में भी देख सकते हैं कि मोटर एरिया, मोटर न्यूरॉन कहाँ होते हैं, जैसे, जैसे ट्रैक्ट्स तो स्पाइनल कॉर्ड तक ले जा रहे हैं, नीचे जो ले जा रहा है DESCENDING tract है, ऊपर जो ले जा रहे हैं फाइबर्स वो असेंडिंग ट्रैक्ट है। अब स्पाइनल कॉर्ड से मसल्स तक जो motor motor tract ले, motor area, motor fibres लेके जा रहे हैं स्पाइनल मोटर न्यूरॉन, वो निकलता है वेंट्रल हॉर्न से। ये आप इंट्रोडक्शन की पूरी स्टार्टिंग की वीडियो जो है सबसे पहली वाली उसमें आप देखेंगे, ठीक है। तो अभी हमारा कुछ टॉपिक है आज का corticospinal tract. ये मैंने आपको एक एरिया का आइडिया बता दिया जिससे कि आप ये बात कर सकें कि ये जो ओरिजिन हमने पढ़ा है ये कौन-कौन से एरिया है, आपके दिमाग में एक आइडिया आ जाएगा। इसको आप बना भी सकते हैं, एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो उसको नहीं भी बना सकते, लेकिन आपको ये जानना जरूरी है कि ये जो पोर्शन है, ये पूरा पोर्शन, इससे आपके 60% फाइबर्स ओरिजिनेट करते हैं, और ये सोमैटोसेंसरी जो एरिया है 40% फाइबर्स यहाँ से ओरिजिनेट कर रहे हैं। इस 60% को डिवाइड करोगे तो 30% प्राइमरी मोटर एरिया से और 30% इन दोनों को मिला के ये ओरिजिनेट करते हैं, ठीक है। तो हमने ओरिजिन पढ़ लिया। अब आप इस डायग्राम पे आ जाइए। यहाँ पे आप देखेंगे कि ये है आपका corticospinal tract का ये डायग्राम है, ठीक है। ये है प्री सेंट्रल गायरस। यहाँ हमने सारे ना शो करके हम, क्योंकि मेजर जो है वो आपका प्राइम, प्री, प्राइमरी मोटर एरिया या एरिया नंबर 4 से निकलता है, ये एरिया नंबर 4 है, ठीक है। तो मेनली फाइबर्स यहाँ से ओरिजिनेट हो रहे हैं, ठीक है। एक आप ध्यान रखेंगे डॉट, क्योंकि ये DESCENDING tract है तो डॉट जो है आपका, अ, सेल बॉडी को शो कर रहा है, इसलिए डॉट हमेशा ऊपर बनाएंगे न्यूरॉन में, और जो उसकी एंडिंग दो में डिवाइड करते हैं बाइफर्केट, वो आप नीचे आते आते नीचे बनाएंगे। कभी भी उल्टा आप मोटर ट्रैक्ट में नहीं बनाएंगे, क्योंकि ये DESCENDING tract है, मोटर ट्रैक्ट है, ठीक है। तो यहाँ डॉट से शुरू किया आपने और फिर ये आपका यहाँ पे आता है इंटरनल कैप्सूल, ठीक है। ये इंटरनल कैप्सूल एक, इंटरनल कैप्सूल भी हम अलग से डिस्कस कर सकते हैं, पर इंटरनल कैप्सूल पिरामिड से ऊपर एक एरिया होता है इंटरनल कैप्सूल, और इंटरनल कैप्सूल के पार्ट है, ये एंटीरियर पार्ट है, ये पोस्टीरियर पार्ट है, ठीक है। मतलब आगे की तरफ अगर आप ऐसे देखेंगे तो एंटीरियर आगे और पोस्टीरियर पीछे। तो जैसे ये फाइबर्स आ रहे हैं ये इसके पोस्टीरियर पार्ट से क्रॉस कर जाते हैं, मतलब पोस्टीरियर पार्ट से पियर्स कर जाते हैं, एक तरह से समझ लो पोस्टीरियर पार्ट से निकल जाते हैं। तो फाइबर्स ओरिजिनेट तो आपने पढ़ लिया, ये फाइबर्स इंटरनल कैप्सूल के पोस्टीरियर पार्ट से में एंड कर जाते हैं, फिर वहाँ से ये आपके मतलब वहाँ से पास कर रहे हैं, एंड नहीं करते, ये यहाँ से पास कर जाते हैं, सॉरी, तो इसलिए हम ऐसे ही छोड़ देते हैं इसको। ये डायग्राम हमने इस तरीके से बना हुआ है, ये पीछे की तरफ से दिखाई दे रहा है। तो फाइबर्स पोस्टीरियर पार्ट से आपके ये निकल जा रहे हैं, ठीक। अब क्या होता है, जो 80% फाइबर्स हैं वो अपोजिट से, ये हमने मिड लाइन बनाई है, वो अपोजिट साइड में क्रॉस हो जा रहे हैं, मतलब राइट साइड के फाइबर्स लेफ्ट साइड में चले जा रहे हैं, लेफ्ट साइड के फाइबर्स राइट साइड में आ जाते हैं, ठीक है। तो 80% फाइबर्स आपके क्रॉस करके दूसरी साइड आ गए और वहाँ पर उन्होंने एक उठा हुआ सा पोर्शन बना लिया जिसको हमने बोला पिरामिड। तो ये कहाँ पर है ये पिरामिड? ये पिरामिड है मेड्यूला में। तो मेड्यूला में 80% फाइबर्स क्रॉस कर गए और 20% फाइबर्स अपनी ही तरफ है, वो क्रॉस नहीं करे, ठीक। तो जो क्रॉस कर गए वो बनाएँगे लेटरल corticospinal tract. Corticospinal नाम इसलिए कॉर्टेक्स से शुरू हो रहा है, स्पाइनल कॉर्ड में एंड कर रहा है, ठीक है। तो लेटरल देखो जो वहीं का वहीं है वो तो वेंट्रल है, जो दूसरे से जो क्रॉस कर गया वो लेटरल बना देगा। तो 80% फाइबर्स में एक lateral corticospinal tract, 20% fibre जो क्रॉस नहीं करते वो बनाते हैं वेंट्रल corticospinal tract, ठीक। दूसरी बात, जो क्रॉस कर गए, देखो यहाँ पे हमने एंड किया है वाला न्यूरॉन, यहाँ से एक अलग दूसरा न्यूरॉन शुरू होता है और ये डायरेक्टली बिना किसी इंटर न्यूरॉन के, ये न्यूरॉन है, इसका नाम है स्पाइनल नर्व, इसका नाम है स्पाइनल नर्व या स्पाइनल मोटर न्यूरॉन। ये डायरेक्टली मसल्स को सप्लाई करते हैं और ये सप्लाई करते हैं डिस्टल मसल्स को, ठीक है। जो क्रॉस नहीं किए थे वो एक इंटर न्यूरॉन के थ्रू, इंटर न्यूरॉन मतलब होता है दो न्यूरॉन के बीच में अगर कोई छोटा न्यूरॉन है उसको हम इंटर न्यूरॉन कहते हैं। तो इन दोनों के बीच में ये इंटर न्यूरॉन है, तो वेंट्रल corticospinal tract में एक इंटर न्यूरॉन होता है, ठीक है। अब उसमें भी देखो वही ध्यान रखना है, सेल बॉडी को डॉट से बनाना है, फिर इसको एंड कर देना है। तो इसमें कुछ फाइबर्स अपनी साइड आते हैं, कुछ थोड़े बहुत दूसरी साइड भी चले जाते हैं। लेकिन ये किसको सप्लाई करेंगे? प्रॉक्सिमल मसल को। प्रॉक्सिमल मतलब देखो इस हाथ में ये प्रॉक्सिमल मसल है और ये मसल है डिस्टल मसल, ठीक। ये प्रॉक्सिमल है या डिस्टल है, दूर है बॉडी से तो डिस्टल बोलेंगे, ये डिस्टल मसल है। अब मुझे बताइए कि फाइन मूवमेंट किसकी होगी, स्किल मूवमेंट किसकी होगी? यस, ऑब्वियसली डिस्टल मसल्स की होगी, क्योंकि देखो हमारी फिंगर्स इनको बहुत फाइन मूवमेंट करना होता है। जो स्किल मूवमेंट है वो डिस्टल मसल कराती है। जो हमारी प्रॉक्सिमल मसल है, जैसे ट्रंक की जो मसल है, ये वाली जो मसल है, ये पोस्चर को मेंटेन कराती है, ठीक है। तो प्रॉक्सिमल मसल जो है वो आपका मेनली पोस्चरल मूवमेंट्स के लिए इंपॉर्टेंट है, पोस्चरल मूवमेंट्स।
जो पोस्चर मेंटेन करने वाले मूवमेंट्स होते हैं। और डिस्टल मसल जो है आपके स्किल्ड मूवमेंट कराते हैं, ठीक है। स्किल्ड मूवमेंट मतलब बहुत ही जैसे फिंगर की मूवमेंट है, ये सब चीज़ें हो गई, ठीक। तो ये है हमारा corticospinal tract. अब जो ये स्पाइनल मोटर, जो स्पाइनल नर्व दिखा रखी है, ये देखो कहाँ पर है, ये आपका स्पाइनल कॉर्ड है, ठीक है। ये आपका है डोर्सल हॉर्न, ये आपका है वेंट्रल हॉर्न। तो अगर आपको याद हो, आप इसको कोरिलेट करें तो एक सेंसरी नर्व यहाँ पर आई थी, यहाँ पर एक डोर्सल मोटर न्यूरॉन होता है, डीआरजी होता है, डोर्सल रूट गैंग्लियन, और वो आके यहाँ से ये वाला निकल जाता है मोटर, मतलब ये सेंसरी होता है और डोर्सल साइड में, और ये होता है वेंट्रल। तो यही जो है वही है आपका स्पाइनल मोटर न्यूरॉन, जो हमने यहाँ पर ये लिखा है, स्पाइनल नर्व जो हमने यहाँ लिखी है वाली, ये कुछ नहीं, ये यही है स्पाइनल मोटर न्यूरॉन। और यहाँ पर इस जगह पे जो फाइबर्स ऊपर से स्पाइनल कॉर्ड से यहाँ पर एंड करेंगे वो आपके corticospinal tract, मतलब हायर ब्रेन से, सेरेब्रल कॉर्टेक्स से जो फाइबर्स यहाँ सारे के सारे कहाँ एंड करेंगे, यहाँ एंड करेंगे, और इसको जो स्पाइनल मोटर न्यूरॉन है इसको अफेक्ट करेंगे। मतलब हायर देखो अपने आप ही कुछ तो मूवमेंट रिफ्लेक्सली हो जाती है, और बाकी जो है हायर सेंटर इनको कंट्रोल कर रहा है मेनली। तो जो DESCENDING TRACTS हैं, Motor Tract, वो कौन से ट्रैक्ट हो गए फाइनली, जो कि ब्रेन से स्पाइनल कॉर्ड तक एक बंडल ऑफ ट्रैक्ट आता है, फाइबर्स का बंडल है, मोर देन 1 मिलियन फाइबर्स हैं। कहाँ से शुरू होते हैं ये? सेरेब, प्राइमरी मोटर कॉर्टेक्स के 30% फाइबर्स होते हैं, 30% फाइबर्स आपके होते हैं यहाँ से प्राइमरी मोटर एरिया और सप्लीमेंट्री मोटर एरिया, दोनों मिला के 60% मोटर एरिया से हो गए। और सोमैटोसेंसरी 40%, मतलब 40% फाइबर, 60% फाइबर्स मोटर एरिया से आते हैं, 40% सोमैटोसेंसरी एरिया से आते हैं, ठीक है। फिर ये इंटरनल कैप्सूल के पोस्टीरियर पार्ट से क्रॉस कर जा, पोस्टीरियर पार्ट से निकल जाते हैं। Then 80% fibre medulla of pyramid, ठीक है, सेरेब्रल कॉर्टेक्स है, फिर आपका पॉन्स और मेडुला आता है, है ना, mid brain, pons and medulla. तो मेडुला पे 80% फाइबर्स दूसरी साइड क्रॉस कर जाते हैं और ये बनाते हैं वहाँ पे उठा हुआ पोर्शन जिसको हम बोलते हैं पिरामिड, इसलिए इनका नाम है पिरामिडल ट्रैक्ट। तो 80% फाइबर्स जो क्रॉस कर जाते हैं वो बिना किसी इंटरन्यूरॉन के, डायरेक्ट स्पाइनल नर्व के थ्रू, डायरेक्ट स्पाइनल नर्व के थ्रू बिना किसी इंटरन्यूरॉन के डिस्टल मसल को सप्लाई करते हैं। और जो डिस्टल मसल है वो आपकी स्किल मूवमेंट को करती है। तो कौन सा ट्रैक्ट आपका स्किल मूवमेंट के लिए हुआ? Lateral corticospinal tract is for distal movement, मतलब फाइन मूवमेंट्स के लिए, स्किल मूवमेंट के लिए। और 20% फाइबर्स क्रॉस नहीं करते, वो कौन सा ट्रैक्ट बनाते हैं? Ventral corticospinal tract. और वो एक इंटरन्यूरॉन के थ्रू, ये देखो यहाँ पर एक इंटरन्यूरॉन था, इंटरन्यूरॉन के थ्रू प्रॉक्सिमल मसल्स में एंड करते हैं और वो पोस्चरल मूवमेंट कराते हैं, ठीक है। तो ये है हमारा corticospinal tract या motor tract. Okay students, thank you.